ब्रह्म के प्राप्ती का मूरुक्त इक फाव ये भी सुन जल्दी उठना स्वास्ते के लिए तो बहुत-बहुत बहुत लाँपकारी दुनिया के सफल तम व्यक्ति चाहें वो जिज्ग चेत्र की सफलता को उसने प्राप्ति किया हो लेकिन सफल तम व्यक्ति को आप देखोंगे तो उसमें ये बात अवश्य होगी वो जल्दी उटने वाला जरूर हो रहे है कुछी बात डॉंग्रे जी महरा है चार बजे तो नर्मदा जी में प्रवेश कर ले देखा चाहे शर्दी हो चाहे गर्मी हो चाहे जो अद्वित्री ये सफलता जिसको भी प्राप्त हुए है उसमें ये गुण की प्रधानता पाई जाए जल्दी उठने वाला क्योंकि उस समय में संकल्प सिद्धी होती है किसी भी मुरूत में संकल्प कर लो तो सिद्धी तोड़ी हो जाता है जब कोई भूमी पुजन भी करना है वास्तु भी करना है तो प्रती काम के लिए सिला नियास करना है नए घर में प्रविश करना है तो फिर आप पंडित जी से कहोगे कि किस मुरूत में प्रविश करना है किसी भी मुरूत में संकल्प जल लेकर के कर लिया तो शिद्ध नहीं होता है निश्चित मुरूत में जब होता है तब वो शिद्ध होता है तो इश्वर प्रापती का संकल्प या फिर जीवन सिद्धी का संकल्प हमें ब्रह्म मुरूत में करना जा है ठीक है कभी देर से सोएं, बाहर देथ हैं, बहुत देर से आएं और फिर आप उस दिन थोड़ा देर तक आराम किया तो ठीक है उसमें कोई दोश नहीं लेकिन वो जीवन नहीं हो जाना चाहिए हम लोगों का तो जीवन ही वो हो जागा कि देर से ही सोना, देर से उठना, और कभी-कभी अपवार्द रूप हम जल्दी उठ जाए, ब्रह्मुरत में उठने वाला भी, कभी अपवार्द रूप देर से उठे, क्योंकि आया है देर से, तो इसमें कोई दोस्त ने, अपवार्द रूप कभी हो जाए, पाइट बहुत देर से आए, रात बर सोय नहीं थे, और बाद में देर से सोने के कारण तिन-चार घंटे उनिंद कर ले, अपवाद रूप होना चाहिए, लेकिन अपवाद रूप ब्रह्म मुरुद में उठे जाए, कि द्वारे का जाना है, ट्रेन जल्दी है, इसलिए उठे, अब वाद्रुक देड़ से उठों लेकिन देड़ से उठना जीवन नहीं होना चाहिए जीवन होना चाहिए ब्रह्मुरुत दिव्या आत्मावों का उस समय वीचरण होता है झाल